नमस्कार दोस्तों 2022 में इन राशि वालों के होने जा रहे हैं वारे न्यारे, शनि नहीं करेंगे परेशान। दोस्तों 2022 में कुछ राशियों के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। नए साल में इन राशि वालों को शनि का प्रकोप नहीं झेलना पड़ेगा। नया साल यानी कि वर्ष 2022 में शनि देव की दृष्टि से कुछ राशियों को राहत मिलने जा रही है। वर्तमान समय में मकर राशि में शनिदेव विराजमान हैं। सभी जानते हैं कि वर्ष 2021 में शनि का कोई भी राशि परिवर्तन नहीं था, लेकिन साल 2022 में शनि राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। शनि वर्ष 2022 में दो बार राशि परिवर्तन करेंगे। पंचांग के अनुसार पहली बार शनिदेव 29 अप्रैल 2022 को राशि बदलेंगे। इसके बाद 12 जुलाई 2022 में शनि का राशि परिवर्तन होगा। विशेष बात यह है कि शनि के राशि परिवर्तन से साल 2000 में आठ राशियों पर शनिदेव की दृष्टि होगी। वर्तमान समय में पाँच राशियों पर शनिदेव की विशेष दृष्टि है। इस समय मिथुन और तुला राशि पर शनि का ढैया और मकर, धनु और कुंभ राशि पर शनि की साढ़साती चल रही है। वर्ष 2022 में जैसे ही शनि अपनी राशि बदलेंगे, इन पाँच राशियों राशियों को राहत मिलेगी। साल 2022 में शनि मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में आएँगे। वहीं 1 जनवरी दो 2022 से 28 अप्रैल तक शनि मकर राशि में विराजमान रहेंगे। धनु, मकर और कुंभ वालों पर शनि की साढ़साती रहेगी तो मिथुन और तुला वालों पर शनि का ढैया। धनु राशि वाले शनि की साढ़साती का आखिरी चरण होगा। मकर राशि वालों पर दूसरा चरण और कुंभ राशि वालों पर इसका पहला चरण रहेगा। 29 अप्रैल 2022 से 11 जुलाई 2022 तक शनि देव शनिदेव कुंभ राशि में विराजमान रहेंगे। इस दौरान मकर, कुंभ और मीन राशि वालों पर शनि की साढ़साती रहेगी, जिसमें मकर राशि वालों पर इसका आखिरी चरण, कुंभ वालों पर इसका दूसरा चरण तो मीन राशि वालों पर पहला चरण रहेगा। वहीं कर्क राशि वाले और वृश्चिक राशि वालों पर शनि का ढैया आरंभ होगा। इस अवधि में धनु वाले शनि साढ़साती से मुक्त रहेंगे तो मिथुन और तुला वाले शनि की ढैया से रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।